Hey guys, welcome back to the course of MSBT Next Icon. आज हमारी microprocessor की फोर्थ लेक्चर है, बट इससे पहले अगर आपने पहले के लेक्चर्स को नहीं देखा, फर्स्ट सेकंड थर्ड को, सबसे पहले वो जाके देखो ताकि आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो पहले बेसिक्स की, क्योंकि आज हम अपने कोर्स में अपने लेक्चर में पढ़ने वाले हैं प्रोग्राम के डेवलपमेंट स्टेप्स, एल्गोरिदम्स के बारे में, फ्लो चार्ट्स के बारे में, assembly language programming को देखेंगे कैसी होती है और असेंबली assembler directives के बारे में। Being a computer science students बहुत सारे स्टेप्स में आपको प्रॉब्लम हो सकती है आज के लेक्चर में। आज के लेक्चर में हो सकता है कि आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में ना आए, क्योंकि कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट के लिए ये जो programming होती है, assembly language programming होती है, जहाँ पे हम BCD एडिशन करते हैं, BCD सब्ट्रैक्शन डिवीज़न करते हैं, वो आपको तभी समझ में आता है जब आपकी जो डिजिटल टेक्निक सब्जेक्ट थी जहाँ पे हम बाइनरी एडिशन ये सब कर देते हैं, फुल एडर हाफ एडर, वो सब चीज़ अगर आपकी क्लियर होती हैं तब जाके हमें यहाँ पे microprocessor की भी ऑपरेशन समझ में आती है अच्छे से। बट अगर आपको वो चीज़ें क्लियर नहीं है, आपको चीज़ों में प्रॉब्लम आती है, तो उसके लिए भी कोई टेंशन वाली बात नहीं। आप सिंपल चीज़ों को लर्न करो, याद करो, ध्यान में रखो, क्योंकि आपकी ऑलरेडी आपकी जो एग्ज़ाम होने वाली है वो है एमसीक्यू बेस्ड, तो आपको उतना टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। आपको चीज़ों को बस ध्यान में रखना है। तो इस, मैं इस लेक्चर को इसलिए बनाता हूँ और ईजी लैंग्वेज में, ताकि आपको ईजी तरीके से समझ में आए और जितना एक कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट को ज़रूरत है उतना ही आपको मिले। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोग्राम डेवलपमेंट स्टेप्स के बारे में। जितने भी programming लैंग्वेज है सब जगह सेम ही स्टेप्स होते हैं, यहाँ पे भी सेम स्टेप्स हैं। सबसे पहले defining and analysing the program, मतलब क्या होता है defining and analysing the program. जो भी आपकी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है पहले उसको डिफाइन करो और एनालाइज करो, अच्छे से समझो कि क्या है प्रोग्राम, कैसे करना है, स्कोप क्या है प्रोग्राम का। ठीक है, जैसे आपको addition of two BCD number, addition of two hexadecimal number, या फिर डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, जो भी चीज़ें करनी है पहले उस प्रोग्राम को एनालाइज करो। देन डिजाइनिंग द एल्गोरिथम, जो भी आपका एल्गोरिथम है सबसे पहले उसको बनाओ, क्योंकि किसी भी कोडिंग को स्टार्ट करने से पहले हम एल्गोरिथम बनाते हैं, जैसे हम पहले के सारे programming लैंग्वेज में करते थे कि कौन सा नंबर लेना है, कौन सा नंबर नहीं लेना, किसको किस वेरिएबल में डालना है, फिर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, आउटपुट किस वेरिएबल में स्टोर करोगे, ये सारी चीज़ें आपकी आती है एल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट में। ठीक है, उसके बाद coding and writing the program, क्या करते हैं उसके बाद हम लोग कोडिंग करते हैं और प्रोग्राम को अपने लिखते हैं, बेसिकली अपने प्रोग्राम को लिखते हैं। देन टेस्ट एग्जीक्यूशन, जो हम एग्जीक्यूट करते हैं और टेस्ट करते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो हमारी रिक्वायरमेंट के आधार पर रन हो रहा है या नहीं हो रहा। देन अगर कुछ एरर आती तो हम उसको डिबग करते हैं, मतलब वापस से चेक करते हैं। एंड देन फाइनल डॉक्यूमेंटेशन, जब हमारी प्रोग्राम पूरी रन हो जाती है तो हम उसका डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं कि हाँ यार इस प्रोग्राम का ये पूरा सोल्यूशन है। तो ये होती है प्रोग्राम डेवलपमेंट स्टेप्स। अगर आपकी MIC की जो एक थ्योरी एग्जाम होती तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट होता है छः मार्क्स के लिए कि explain the steps of program development in assembly, या फिर explain the Steps of assembly language programming, program development steps of assembly language programming. But आपका MCQ steps, MCQ based exam है तो वहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं आएगा। बट हाँ, इससे कुछ पॉइंट्स आ सकते हैं। सपोज करो ऐसा क्वेश्चन आएगा कि which of the following is the step of program development in assembly language, ठीक है। तो और आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस दे देंगे और नीचे ऑल ऑफ द एबव दे देगा, तो आपको ऑल ऑफ द एबव पे टिक करना है। ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रोग्राम डेवलपमेंट स्टेप्स होता है assembly language programming में। इसके बाद आता है व्हाट इज एन एल्गोरिथम। आपने बहुत बार पढ़ा होगा C, C plus plus, Java, data structure, advance Java, Android, जितने भी सब्जेक्ट्स अभी तक आपने पढ़े हर एक सब्जेक्ट में आपके एल्गोरिदम होता था। एल्गोरिदम का बेसिक मतलब क्या होता है कि आपका नॉर्मल इंग्लिश लैंग्वेज और थोड़ा सा सिंटेक्स बेस को यूज़ करके हम एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस बनाते हैं और उस इंस्ट्रक्शन के आधार पर हम अपने कोडिंग को लिखते हैं, ठीक है। जो भी हम प्रोग्राम को करने वाले हैं, जो भी हम प्रोग्राम्स को लिखने वाले हैं, वो प्रोग्राम कैसा होगा वो हमारे एल्गोरिदम पे डिपेंड करता है। बेसिकली एल्गोरिदम हमारी एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज में हम लिखते हैं और उस एल्गोरिदम के बेसिस पे हम एक प्रोग्राम को बनाते हैं। सपोज फॉर आपके एडिशन की प्रोग्राम है, तो सबसे पहले आप एल्गोरिदम लिखोगे। एल्गोरिदम में मतलब आप सेट ऑफ रूल्स या फिर आप प्रोग्रामर को बता रहे हो कि आपको programming कैसे करनी है, कि पहला ये नंबर लेना, दूसरा ये नंबर लेना, इसको इस वेरिएबल में स्टोर करो, इस वेरिएबल इस नंबर को दूसरे वेरिएबल में स्टोर करो, दोनों के बीच में एडिशन परफॉर्म करो, देन रिजल्ट आउटपुट दिखाओ। तो ये सारी चीज़ें हम लोग करते हैं एल्गोरिदम में। तो and the word algorithm means a process और set of rules to be followed in calculations or other problem solving operations. Therefore, algorithm refers to a set of rules, instructions that step by step define how a work is to be executed. जैसा मैंने आपको बताया कैसा आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा वो आपका एल्गोरिथम बताता है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो इसको हम लोग एल्गोरिथम कहते हैं। अब एक एल्गोरिथम की एक सिंपल से एग्जांपल हम लोग देखते हैं जहाँ पे हम लोग 8086 में टू BCD numbers को ऐड करें। मैंने आपको इस लेक्चर के स्टार्टिंग से पहले ही बताया था कि इस लेक्चर में हो सकता है आपको कुछ चीज़ें समझ में ना आए, तो आपको याद करके रखना है कि हाँ यार टू BCD numbers का एल्गोरिथम ऐसा होता है, हम लोग वहाँ पे ये ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग algorithm to add two BCD numbers, इसके एल्गोरिथम सबसे पहले हम लोगों ने सबसे पहला स्टेप क्या है, load data from offset five five zero zero to register A L. मतलब ए एल क्या था हमारा, एट बाइट का एक रजिस्टर होता है, बी एल भी एट बाइट का हमारा रजिस्टर होता है, ठीक है। तो हमने ए एल रजिस्टर के अंदर अपना पहला डेटा को लिया, देन दूसरे बी एल के अंदर हमारे दूसरे डेटा को लिया, सेकंड नंबर जो ब्रैकेट में आपके दिख रहा है, फर्स्ट नंबर को हमने ए एल में स्टोर किया सिंपल लैंग्वेज में, बी एल सेकंड नंबर को हमने बी एल में स्टोर किया। एट दीज टू नंबर्स, दोनों हमने ए एल को और बी एल के कंटेंट्स को, बेसिकली रजिस्टर्स के कंटेंट को ऐड कर दिया। अप्लाई DEA इंस्ट्रक्शन, डा इंस्ट्रक्शंस इसको बोलते हैं हम लोग, जहाँ पे हम लोग डेसिमल एडजस्ट करते हैं। जैसे हम लोग नॉर्मली भी आप और बेसिक मैथमेटिक्स में कैसे करते हैं, डेसिमल को एडजस्ट करके लिखना, अगर डेसिमल वाले आपके नंबर्स हैं तो ये इंस्ट्रक्शन क्या करता है, आपके डेसिमल के चीज़ों को एडजस्ट करके लेता है कंप्यूटर में, ठीक है। तो इसलिए हम लोग डा इंस्ट्रक्शन का यूज़ करते हैं, ठीक है, डेसिमल एडजस्ट करने के लिए। उसके बाद store the results to offset six zero zero, मतलब जो हमने रिजल्ट, जो भी एडिशन हमने परफॉर्म किया है उसको हमने एक रिजल्ट को स्टोर किया।
Then register A L को जीरो जीरो असाइन किया, add contents of register A L to itself with carry, अगर कुछ कैरी आता है तो उसके साथ हमने उसको ऐड किया। देन लास्ट में अपने रिजल्ट को कहाँ स्टोर किया, 601 में, ठीक है। ये बेसिकली मेमोरी एड्रेस होती है। देन हमने स्टॉप किया। तो ये बेसिकली एक एल्गोरिदम है जो हो सकता है आपको चीज़ें समझ में ना आए, हो सकता है आपको कभी कभी कुछ चीज़ों में प्रॉब्लम हो कि यार ऑफसेट क्या है, 501 क्या, 501, 500 क्या, 501 क्या। अकॉर्डिंग टू मेरे अकॉर्डिंग मेरा सजेशन है यही है कि मैं भी कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट था, मुझे भी सेम प्रॉब्लम्स आती थी, ठीक है। अगर आपकी बेसिक बहुत स्ट्रांग है, BCD एडिशन, हेक्साडेसिमल, इन सब चीज़ों की, microprocessor की डिजिटल टेक्निक्स अगर सब्जेक्ट आपकी स्ट्रांग थी तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपकी वो सब्जेक्ट स्ट्रांग नहीं है, बहुत सारे बच्चों की स्ट्रांग नहीं होती है, इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको चीज़ें लर्न करके लेनी है, याद करना है। कुछ चीज़ें आपको होती है कि आपको चीज़ें याद करनी होती है, जैसे algorithm to add BCD numbers, ठीक है। इसमें 8 से 10 प्रोग्राम्स होंगे, वो मैं आपको एक्सप्लेन एक सेपरेट सेशन, एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं 8 से 10 प्रोग्राम की एल्गोरिदम को डिस्कस करूंगा। उन सारे एल्गोरिदम्स का आपको स्क्रीनशॉट लेना है और उसको लिखना और उसको याद कर लेना, आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, विश्वास करो मेरी बातों का, ठीक है। गारंटी है मेरी कि मैं आपको 10 इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स दूंगा, वही एग्जाम में, उसी से रिलेटेड एग्जाम में चीज़ें आएंगी, ठीक है। तो आपको वो याद करके लेना है। अभी भी जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हो स्क्रीनशॉट ले लो, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो चीज़ें समझ में नहीं आ रही उसको इग्नोर करो, क्योंकि आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो, आपको ये पेपर वापस से नहीं पढ़ना होता, तो ज़्यादा फोकस करो कि हाँ यार लॉजिक बिल्ड में जो आपकी लॉजिक है, बट इन सब चीज़ों को याद करके लो, ज़्यादा अच्छा है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि आपको नंबर स्कोर अगर करना है तो, ठीक है। अब हम लोग सेम एल्गोरिथम की प्रोग्राम को देखते हैं और उसमें हम लोग ये समझेंगे assembly language programming हम लोग कैसे करते हैं। थोड़ा सा आपको बहुत ही इनअप्रोप्रिएट लगेगा, बहुत ही अजीब लगेगा programming कि यार ये क्या आ गया, ये बहुत अलग अलग चीज़ है। मैंने आपको पहले बताया कि जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही उन चीज़ों को याद करके लो, ठीक है। ये हमारा ये जो हम ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये जो assembly language programming के सॉफ्टवेयर का स्ट्रक्चर की वहाँ पे programming ऐसे होती है, आउटपुट ऐसे आता, बट ये जो आपकी पार्ट है यही आपकी बस programming है, ठीक है। ये हम प्रोग्राम को लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या किया, मूव ए एल 500, ठीक है। हमने ए एल register में अपना सबसे पहला डेटा लिया 500, देन 501 को हमने बी एल में स्टोर किया, देन हमने ऐड ऑपरेशन परफॉर्म किया ए एल बी एल, ठीक है। ऐड करने के बाद, कंप्यूटर में ऐड करने के बाद आपको डेसिमल एडजस्ट करना होता है, जिसके लिए हम लोग डी डा का यूज़ करते हैं, डेसिमल एडजस्ट एल्गोरिथम का यूज़ करते हैं, ठीक है। Decimal adjust for A L, हमने डा को यूज़ किया, देन हमने फिर मूव किया ए एल को, सॉरी, देन हमने फिर ए एल में अपने रिजल्ट को मूव किया, 0 0 को ए एल असाइन किया, फिर ऐड किया, ऐड विथ कैरी किया ए एल और ए एल को। अगर कुछ कैरी होती है तो हम ए डी सी का यूज़, जैसे हम लोग डा का यूज़ करते हैं डेसिमल एडजस्ट में, वैसे हम लोग ए डी सी का यूज़ करते हैं अगर हमारे पास कुछ कैरी आती है तो। देन हमने 601 ए एल को 601 में किया और एच एल टी, मतलब हमारा प्रोग्राम यहाँ पे एंड हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखो कैरी, यहाँ पे कमेंट्स बताए इन्होंने। ये होता है programming स्ट्रक्चर microprocessor का।
मैं गारंटी देता हूँ कि अभी जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उसमें से 90% कोई प्रोग्राम समझ में नहीं आएगा, ठीक है। आपको ये प्रोग्राम समझ में आएगी ही नहीं आएगी, बहुत कम बच्चे होंगे जिनको ये प्रोग्राम समझ में आएगा, क्योंकि इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। फर्स्ट टाइम में, फर्स्ट साइट में ये प्रोग्राम नहीं समझ में आएगा आपको, क्योंकि इस प्रोग्राम का स्ट्रक्चर ऐसा है कि आपने आज तक कभी देखी नहीं है। तो इस सिचुएशन में आपको डरने वाली कोई बात नहीं, घबराने वाली कोई बात नहीं, पैनिक मत होना, क्योंकि आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो, आपको microprocessor आपने कभी पढ़ा नहीं है, आपने कभी माइक्रो कंट्रोलर पढ़ा नहीं है, आप ई एन टी सी के स्टूडेंट नहीं हो। ई एन टी सी के लिए बहुत आसान सब्जेक्ट है, बट आपके लिए थोड़ी सी चीज़ें टफ होती है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपल याद करके लेना है। अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो आपको प्रोग्राम्स याद करना पड़ेगा। जैसे ये move A L, move B L, add. हम सबसे पहले क्या करो, एक सबसे ऐसे याद करो, मैं ट्रिक बताता हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, एक ए एल में अपने फर्स्ट नंबर को स्टोर किया, देन बी एल में फर्स्ट नंबर, दूसरे नंबर को स्टोर किया। ए एल और बी एल क्या है हमारा रजिस्टर से 8 बाइट का, बेसिकली ए एल मतलब ए एक्स का लोअर बाइट, बी एल मतलब बी एक्स का लोअर बाइट, ठीक है, जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। तो उसके बाद हमने दोनों को ऐड किया, अगर डेसिमल है तो डी डा से डेसिमल को एडजस्ट किया, देन अपने रिजल्ट को एल में स्टोर किया, देन ए डी सी से हमने अगर कोई कैरी आएगा तो इसको एडजस्ट किया, देन लास्ट रिजल्ट को एल में मूव किया, एच एल टी मतलब एंड किया। बहुत सिंपल प्रोग्राम है, ठीक है। तो आप इसको अगर ऐसे याद करोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल लगेगा, ठीक है। तो ये होता है programming structure, assembly language programming की, जहाँ पे हम लोग programming को ऐसे परफॉर्म करते हैं। अगर सिचुएशन ऐसी होती है जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है तो मैं इसकी programming आपको करके बताऊँगा, तो आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। बट फॉर नाउ आप चीज़ों को याद करके चलो, वो ज़्यादा बेटर है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि प्रोग्राम एक्सप्लेनेशन, जो हमने अभी प्रोग्राम किया है उसका मतलब क्या था, ठीक है। तो सबसे पहले हमने कहा मूव ए एल 500, मतलब load data from offset 500 to registered A L. जो भी हम डेटा लोड करते हैं ऑफसेट 500 से, उसको हमने ए एल में डाला, स्टोर किया। देन हमने 501 से डेटा को बी एल में डाला, देन हमने दोनों को ऐड किया, add contents of register B L and A L को ऐड किया, देन डा डेसिमल एडजस्ट किया ए एल का, then store data from register A L to offset 600। Offset मतलब क्या होता है, एड्रेस होती है, मेमोरी एड्रेस, ठीक है। तो हमने ए एल से डेटा को लिया और ऑफसेट 600 में स्टोर किया। देन हमने move A L set value to register A L को हमने 00 असाइन कर दिया वैल्यू, ठीक है। अब हमने क्या किया, जो ए एल के कंटेंट्स थे उनको ऐड किया, अगर कुछ कैरी आती है तो ए डी सी का यूज़ करेंगे हम लोग, ऐड विथ कैरी, ठीक है। उसके बाद हमने जो ए एल की जो डेटा थी उसको 601 में स्टोर किया और एच एल टी स्टॉप किया। ये स्ट्रक्चर होती है programming की। अगर आपको एक देखो, एक डिप्लोमा के सिलेबस में मुझे एक प्रॉब्लम लगा कि अगर आपको microprocessor पढ़ाना है तो उसके पहले एक सेमेस्टर में आप माइक्रो कंट्रोलर्स या फिर माइक्रो चिप्स की थोड़ी बहुत जानकारी बच्चों को दो। क्या होता है कि आप फोर्थ सेमेस्टर में आते हो और आपने पहले ती-, तीन सेमेस्टर microprocessor का फेस भी नहीं देखा होता, तो आपको चीज़ें प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए आपको इसको याद करके लेना वो ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए, ठीक है। मेरी सजेशन तो यही है। इसके बाद हम आते हैं assembler directives पे कि जो हम assembly language programming कर रहे हैं उसमें assembler directives का मतलब क्या होता है, बेसिकली assembler directives किसको कहते हैं, ठीक है। Assembly directives are the instructions used by the assembler at the time of assembling a source program.
More specifically we can say assembly directives are the commands और instructions that control the operation of the assembler. हम कभी भी assembly language में कोई भी programming कर रहे हैं, assembly directives जो होते हैं, assembler directives जो हमारे होते हैं, उसका मतलब क्या होता है कि एक तरह का कमांड है, एक तरह का इंस्ट्रक्शन है। जैसे हम लोग एक बहुत ही सिंपल, मैं अगर आपको एग्जांपल दूं, जैसे डी डी डबल बाइट या डबल डी बी मतलब डबल बाइट, डी डी मतलब डबल, डी क्यू मतलब डबल क्वाड डेटा, ठीक है। जैसे हम लोग जावा programming में करते थे integer, float, different different data types के लिए। बेसिकली इंटीजर क्या था, एक कमांड था कि आप जो डेटा यूज करो वो इंटीजर टाइप का डेटा है। तो यहाँ पे भी assembler directives का यही काम होता है कि जो आप programming कर रहे हो तो assembler को बताना, कमांड देना, इंस्ट्रक्शन देना। Assembler directives are the instructions provided to the assembler, not the processor, as the processor has nothing to do with these instructions. Processor को instruction नहीं देता ये, ये assembler को instruction देता है। जो आप जिस प्लेटफॉर्म पे आप assembly language programming कर रहे हो assembler को, उसको इंस्ट्रक्शन देता है। और these instruction are also known as pseudo instruction और pseudo op code. Exam में आपके क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा कि assembler directives को और क्या कहते हैं, या फिर जो इंस्ट्रक्शन हम ऐसा क्वेश्चन आएगा dash are the instructions provided to the assembler not to the processor. यहाँ पे आपको आ जाएगा ऑप्शन में स्यूडो इंस्ट्रक्शन या फिर स्यूडो कोड या फिर assembler directives, तीनों का सेम ही आंसर होगा। अगर तीनों, अगर तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन आता है आपको टिक करना है, वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। अगर तीनों ऑप्शन आते तो और ऑल ऑफ द अबव आता तो आपको ऑल ऑफ द अबव में टिक करना है, ठीक है। तो assembler directives बेसिकली एक इंस्ट्रक्शन होता है, कमांड होता है जो हम लोग assembler को देते हैं जब हम लोग कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो, ठीक है। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बताता हूँ, जैसे D D define double word, D Q define quad word, D D T define ten bytes, D U P duplicate, proc मतलब प्रोसीजर, इंड पी मतलब एंड ऑफ प्रोसीजर, ठीक है। ये प्रोसीजर और मैक्रोज हम लोग जब पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर होंगी कि हम प्रोसीजर और मैक्रोज कैसे बनाते हैं। बट ये जैसे जैसे आप कैसे आप जावा यूज करते हो, जावा में लोग कैसे फंक्शन को डिक्लेयर करते थे, पब्लिक वॉइड फंक्शन और फंक्शन का नाम, ठीक है। तो वहाँ पे फंक्शन क्या था हमारा, फंक्शन कीवर्ड था, या फिर इनहेरिटेंस में एक्सटेंड कीवर्ड, इंटरफेस में इंप्लीमेंट्स कीवर्ड, ठीक है। वो सारी चीज़ें क्या होती है, वो बेसिकली एक इंस्ट्रक्शन होता है, कमांड होता है कि आप ये चीज़ें यूज़ कर रहे हो। सेम यहाँ पे भी वही सारी चीज़ें, जैसे प्रॉक मतलब प्रोसीजर स्टार्ट हुआ, end of procedure, D D D define double word, जैसे हमारा वहाँ पे था इंटीजर फ्लोट, वहाँ यहाँ पे वो सारी चीज़ें assembly directives का काम होता है, ठीक है। आई होप आपकी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। जिन चीज़ों में आपको प्रॉब्लम हुआ होगा उन चीज़ों को हम लोग डाउट सेशन में डिस्कस करेंगे फॉर श्योर। एंड मेरा फिर से एक सजेशन है आपको कि आप चीज़ों को याद करते चलो, क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसी है कि आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाएंगी, क्योंकि आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो और ये सब्जेक्ट ई एन टी सी का है। आपको ये ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन का पेपर है। स्टिल मैं इसको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितना ज़्यादा ईजी हो सके उतना ज़्यादा ईजी मैं आपको बताऊँ। तो इसलिए आपकी जो ड्यूटी है कि आप पूरे लेक्चर्स को अच्छे से देखो, इसका स्क्रीनशॉट लेके नोट्स बनाओ और ज़रूरत पड़े तो अपने लैंग्वेज में नोट्स बनाओ और साथ साथ में इसको याद करना स्टार्ट करो, तो आपकी चीज़ ज़्यादा क्लियर होंगी। Okay, thank you so much for watching this video, have a good day.